Welcome, this is educator Kavita. तो आज मैं आपको बताऊंगी Niccolo Machiavelli के बारे में। और सबसे पहले देखिए हमारा यूनिट वन जो है इसके साथ कवर हो जाएगा। मैं एक बार सिलेबस बता देती हूँ। हमारी यूनिवर्सिटी जीजेयू का जो एमए पॉलिटिकल साइंस का जो फर्स्ट पेपर का सिलेबस है, यूनिट वन के अंदर प्लेटो है, एरिस्टोटल यानी अरस्तु और मैकियावली। प्लेटो के बारे में है, एरिस्टोटल यानी अरस्तु के बारे में है चैप्टर टू में, एंड जो थर्ड है वो है मैकियावली। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट यूनिट टू है, यूनिट टू के अंदर आएंगे Western Political Thinker, जिसमें है होब्स हैं, लोक हैं और रूसो हैं। होब्स हो गए, लोक हो गए और रूसो। ये भी बहुत इजी हैं, इनके कोर कंसेप्ट अगर हमें समझ में आ जाएंगे तो बहुत आसान है। Then unit three की अगर हम बात करते हैं तो उसके अंदर है Bentham and J S Mill, Bentham और जे एस मिल। एंड अगर हम बात करते हैं यूनिट फोर की, यूनिट फोर के अंदर हेगल हैं और कार्ल मार्क्स हैं। ये हमारा टोटल सिलेबस है जिसमें से आज मैकियावली को करते ही हमारा यूनिट वन जो है पेपर वन का वो कंप्लीट हो जाएगा। और नाइन क्वेश्चंस आएंगे, नाइन में से फाइव क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने हैं और जिसमें से एक क्वेश्चन जो होगा वो इन सभी यूनिट्स में से होगा और बाकी यूनिट वाइज होंगे। बहुत ही आसान है। तो देखिए मैं फिर से आपका बहुत स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पर हम Niccolo Machiavelli ने जो बुक लिखी थी the Prince, वो भी हम देख पा रहे हैं और यहाँ पर इनकी इमेज है। Niccolo Machiavelli जिनका जन्म हुआ था इटली में, इटली के फ्लोरेंस शहर जहाँ से पुनर्जागरण जो है वो भी हुआ था। अभी मैं बताऊंगी आपको सारी डिटेल की पुनर्जागरण क्या होता है, ये सब चीज़ें। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है इस वर्ल्ड के मैप को देखना। वर्ल्ड का मैप जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही बेटर आप अपनी चीज़ों को समझ पाएंगे और लिख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इटली को, ये जो है यहाँ पर दिया हुआ है इटली और ये यूरोप का मैप है। इटली के अंदर यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्विट्ज़रलैंड, फ्रेंच और ये सब एम्पायर यहाँ पर दिया हुआ है। नेक्स्ट ये जो मैप है इसमें और क्लैरिफाई हो रहा है इटली, यहाँ पे रोम, नेपल्स ये मतलब शहर का नाम है। और यहाँ पे सबसे छोटी कंट्री अगर यूरोप की कहें वो तो है वेटिकन सिटी। वेटिकन जो है सिटी जिसमें पोप का राज होता है, यानी पोप की सत्ता चलती है।
और मैप को जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, चाहे इंटरनेशनल रिलेशंस जो आपका पेपर फोर है उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए Niccolo Machiavelli का जो बर्थ प्लेस है वो इटली में फ्लोरेंस में है, और फ्लोरेंस भी यहाँ पर है, इटली में है। ये वो जगह है जहाँ से रेनेंसा शुरू हुआ। रेनेंसा या रेनेसेंस जिसको बोलते हैं, जिसका मतलब होता है पुनर्जागरण। और पुनर्जागरण का मतलब होता है कि एक ऐसा टाइम था जब यूरोप में बहुत ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि बिल्कुल ही मतलब जैसे होता है ना कि रोशनी ना होना या बिल्कुल उदासी सी हो जाना, जहाँ पर बिल्कुल भी कोई नया आविष्कार नहीं हो रहा था। तो पुनर्जागरण, सबसे पहले तो ये जो पुनर्जागरण है ये लेट फिफ्टींथ सेंचुरी में आया था, पंद्रहवीं सदी के अंदर आया था। अब पंद्रहवीं सदी लाइक फोर्टीन चौदह सौ पिचहत्तर या ऐसे लगभग ये लास्ट में आया था। और लाइक हम बात करते हैं, आज चल रहा है इक्कीसवीं सदी, आज अब है 2022। तो जब भी हम सदी की बात करते हैं, पहले वाले जो दो डिजिट दिए होते हैं उसको हम क्या करते हैं, उसमें एक जोड़ देते हैं, यानी 21वीं सदी। तो सेम यहाँ पर लेट फिफ्टींथ सेंचुरी सदी के अंदर आया था पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का मतलब होता है फिर से नए नए आविष्कार होने लग गए थे, साइंटिस्ट नए नए जो साइंटिफिक तरीके होते हैं उनको खोजने लग गए थे, नई नई इन्वेंशंस जो नए नए मार्ग होते हैं वो दिखाए गए थे, समुद्री मार्ग जो होते हैं वो एक तरह से नए नए डिस्कवर किए गए थे, नई इन्वेंशंस हुई थी, आविष्कार हुए थे। और जो पोइट थे वो नया नया लिखने लग गए थे, थिंकर्स जो थे नए नए विचार देने लग गए थे। तो बहुत सारे ऐसे चेंजेस हुए थे, इसीलिए लेट फिफ्टीन सेंचुरी को बोला जाता है पुनर्जागरण का जो समय था वो। और यहाँ पर भी सेम बताया हुआ है, देखिए इटली ये जो है, और इटली में ही एक कंट्री है जिसका नाम है वेटिकन सिटी। वेटिकन सिटी जो है ये सबसे छोटा कंट्री है, सबसे छोटा देश है यूरोप का। और यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ये जो इटली का ये जो मैप है, यहाँ पर इटली की राजधानी है रोम। और यूजुअली हमने एक प्रोवर्ब भी सुनी है कि Rome is not built in a day. तो इस तरह से यहाँ पर मिलन शहर है, ये सब बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है यहाँ पर। और इसके साथ साथ जो नेबरिंग कंट्रीज़ है वो भी हम देख पा रहे हैं। इससे पहले जो मैंने आपको मैप दिखाया था वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो लाइक प्लेटो थे, अरस्तु थे, ये कहाँ से थे? ये थे ग्रीस से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला जो एरिया है ग्रीस वाला, ग्रीस वाला एथेंस, जहाँ पर आप ओलंपिक्स जो हुए थे प्रिमिटिव टाइप वाले, मतलब जो सबसे पहले हुए थे, वहाँ पर ये चीज़ हो जाती है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा कोरिलेट कर पा रहे होंगे चीज़ों को। और इसके साथ साथ यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है रेनेंसा। उसी दौरान यहाँ पर एक तरह से जन्म होता है निकोलो Niccolo Machiavelli का। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ इंडक्शन एंड डिडक्शन मेथड क्या होता है। ये एक्चुअली नेट एग्जाम्स में भी आता है, ये बीएड एग्जाम्स के लिए भी है और बीएड स्टूडेंट्स ने भी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं एक बार ये बता देती हूँ, क्योंकि जो हमने चैप्टर टू किया था एरिस्टोटल के बारे में, अरस्तु ने ये दोनों तरीके दिए थे और आज बहुत ही ज़्यादा ये यूज़ होते हैं induction and deduction method. Induction को बोलते हैं आगमन, आगमन तरीका जो होता है, प्रक्रिया होती है, और डिडक्शन का मतलब होता है निगमन, निगमन इसको बोलते हैं। और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आते हैं कि ये इंडक्शन और डिडक्शन होता क्या है। आज इस वीडियो में आपको ये चीज़ें बहुत ही क्लैरिफाई हो जाएंगी। तो देखो, सबसे पहले होता है इंडक्शन। इसका मतलब होता है, एक जनरल वे में बताती हूँ कि एग्जाम्पल से यानी उदाहरण दे देकर एक किसी जनरलाइज तरीकर, तरीके के ऊपर पहुंचना, तो वो होता है इंडक्शन मेथड। अभी मैं आपको बताऊंगी। जैसे लाइक स्टूडेंट्स थे क्लास में और मैंने ये पूछा कि आप बताइए आपका नाम क्या है, किसी ने कहा मेरा नाम राम है, किसी ने कहा मेरा नाम आ, नमन है, या इस तरह से अलग अलग जो स्टूडेंट्स के नेम थे मैंने वो नेम नोट डाउन कर लिए। किसी ने कहा मेरा नाम श्वेता है, ओके। Then मैंने उनसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा कि आप कहाँ पे रहते हैं, किसी ने कहा कि मैं असम से हूँ, किसी ने कहा मैं हरियाणा से हूँ। तो और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा मैंने ये पूछा कि आप किस किस चीज़ के ऊपर अभी बैठे हैं, किसी ने कहा मैं टेबल पे बैठा हूँ, किसी ने कहा मैं चेयर पे बैठा हूँ। तो ये एग्जाम्पल्स मैंने उनसे पूछे एंड then मैंने उनको ये कहा कि ये सब चीज़ें जो आपने नेमिंग वर्ड्स बताए ये होता है नाउन, यानी एक जनरलाइज तरीके से मैं पहुंच गई किसके ऊपर, डेफिनेशन के ऊपर। यानी डेफिनेशन का मतलब होता है परिभाषा, कि मैंने पहले उनको उदाहरण दिए, फिर उदाहरण से मैंने ये बताया कि आप एक जनरलाइज्ड पैटर्न पे पहुंच गए हो और ये सब चीज़ें जो हमने नाम लिखे, राम, नमन, श्वेता, असम, हरियाणा, टेबल, चेयर, ये जो नाम है ये नाउन हो जाते हैं, नेमिंग वर्ड्स। और फिर मैंने उनको उनकी डेफिनेशन बताई। ये जनरली यूज़फुल होता है जो मतलब बच्चे होते हैं, छोटे बच्चों के लिए प्राइमरी लेवल तक ये मेथड बहुत अच्छा होता है।
और ये बेस्ड होता है साइंटिफिक जो तरीका होता है ना उसके ऊपर ये बेस्ड होता है, साइंटिफिक मेथड के ऊपर। और ये दोनों तरीके जो थे ये दिए गए थे अरस्तु के द्वारा, एरिस्टोटल के द्वारा, जो आज भी यूज़ किए जाते हैं। और उसके अलावा नेक्स्ट ये जो है डिडक्शन मेथड। डिडक्शन का मतलब होता है कि अगर टीचर पहले ये बता दे कि बेटा डेफिनेशन लिखिए संज्ञा की, संज्ञा क्या होता है, किसी व्यक्ति वस्तु के नाम को संज्ञा बोलते हैं, एंड then उसके बाद वो एग्जाम्पल्स देने का काम करते हैं। एग्जाम्पल्स यानी उदाहरण देते हैं कि राम श्याम, इस तरह से। ये जो मेथड होता है इसको बोलते हैं डिडक्शन मेथड। और इसमें क्या होता है यूजुअली, इसमें जो होता है ना अप्रोच, वो होती है top to bottom. Top to bottom approach होती है इस तरह से, यानी ये लास्ट वाला बॉटम है तो ये हो जाएगा टॉप टू बॉटम अप्रोच होती है। और जो इंडक्शन मेथड होता है ये इसका अपोजिट होता है, ये बॉटम टू ये बॉटम टू टॉप अप्रोच होती है जो इंडक्शन वाली मेथड होता है। क्योंकि कई सारे एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद ही तो हम यहाँ पर टॉप पे जा रहे हैं, यानी किसी ना किसी कंक्लूजन के ऊपर पहुँच रहे हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो हम ग्रामर सीखते हैं, जिसको ग्रामर हम बोलते हैं कि जो व्याकरण होता है, it is the soul of any language. किसी भी भाषा की एक आत्मा जो होती है वो ग्रामर होता है, और उसको सिखाया जाता है डिडक्शन मेथड से। डिडक्शन मेथड का मतलब होता है जिसमें आप फॉर्मूला बताते हैं, या हम कहें कि कोई ना कोई हम चीज़ें स्ट्रक्चर देखते हैं, फिर उसके बाद एग्जाम्पल्स करते हैं। हम एक्चुअली सबसे पहले यही देखते हैं ना, चीज़ें बताई जाती हैं कि ये नरेशन में ऐसे रूल होते हैं, वॉइस में ऐसे रूल होते हैं, देन उसके बाद हमें वेरियस सेंटेंसेस दिए जाते हैं कन्वर्ट करने के लिए, यानी वेरियस एग्जाम्पल्स के ऊपर हम आते हैं। तो वो जो मेथड होता है ये होता है डिडक्शन मेथड। होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स में कंफ्यूजन रहता है, और ये दोनों मेथड आप बता सकते हैं अरस्तु ने दिए थे, एरिस्टोटल ने दिए थे, जिन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस भी बोला जाता है। और इनका मेथड भी आया था इंडक्शन मेथड, ये जो हमने कल पढ़ा था कल की क्लास के अंदर। और ये दोनों मेथड्स होते हैं साइंटिफिक तरीके से काम करते हैं, बट बट इनका एक अप्रोच वो होता है, एक है टॉप टू बॉटम और एक हो जाता है टॉप टू बॉटम वाला तो डिडक्शन हो जाएगा, और बॉटम टू टॉप, बॉटम हो जाता है बिल्कुल निचला, मतलब बिल्कुल नीचे से, बॉटम टू टॉप वाला जो अप्रोच है वो इंडक्शन है। एंड इसके अलावा जो डिडक्शन है वो टॉप टू बॉटम है, यानी कोई चीज़ डेफिनेशन के बाद जब हम उसके एग्जाम्पल्स कर रहे हैं तो वो डिडक्शन वाला हो जाता है। या एक और सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। अब मान लीजिए टीचर ने ये कहा कि जो एक ट्रायंगल होती है, त्रिभुज होती है, उसका सम जो होता है वो 180 डिग्री होता है 180 होता है। और इसके बाद क्या किया, टीचर ने कई सारे ट्रायंगल्स दे दिए कि स्टूडेंट्स आप मुझे बताइए इसमें से किस ट्रायंगल का सम 180 है। तो उसमें स्टूडेंट क्या करेगा, अलग अलग एंगल्स दिए हुए हैं 75, 65, 45, वो ये देखेगा कि 180 है इसका सम या 180 नहीं है। तो इस तरह से अलग अलग एग्जाम्पल्स दे दिए। पहले एक जनरलाइज वे में तरीका बता दिया कि ट्रायंगल का जो सम होगा वो 180 होगा। अगर जो ट्रायंगल इसकी कंडीशन को फुलफिल कर रही होगी वो तो ट्रायंगल 180 वाला सही होगा, अगर नहीं कर रहा होगा सम तो वो नहीं होगा। तो ये चीज़ मैंने आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देके बताई है, होप सो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन की, जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर। दोबारा से बता देती हूँ एक चीज़ के साथ कि वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर कौन से होते हैं। देखिए सबसे पहले हमें ये चीज़ ध्यान देनी है, ये जैसे ये तो है ही हमारे पास यूरोप का मैप है, तो ये जितने भी इनके बारे में हम पढ़ेंगे ना, ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर है। अगर आपने वर्ल्ड के मैप को देखा होगा तो इंडिया की डायरेक्शन ईस्ट वाली डायरेक्शन में आती है, इसीलिए जो आपको पता है, आपने सुना होगा ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ब्रिटिशर्स ने बनाई थी। तो ईस्ट इंडिया, क्योंकि ईस्ट मतलब ईस्ट में हम पढ़ते हैं इसीलिए, एंड वेस्ट हम क्यों कहते हैं कि हम वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा फॉलो करने लग गए पाश्चात्य जगत को, क्योंकि इनकी डायरेक्शन जो है वो वेस्टर्न साइड में पड़ जाती है। तो इसीलिए सबसे पहले हमारा जो यूनिट वन है इसके अंदर वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर का मतलब ही हो जाता है कि इसमें सभी वेस्टर्न वर्ल्ड के आएंगे, यानी इंडियंस नहीं है यहाँ पर। वो हमारा नेक्स्ट जो होगा सेमेस्टर उसके अंदर इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स को हम पढ़ेंगे। अभी हम पढ़ रहे हैं Niccolo Machiavelli के बारे में, और इसमें हम देखते हैं कि he personifies the transformation from the medieval to the modern era. Transformation का मतलब क्या होता है? रूपांतरण होना, किसी चीज़ का बदलाव होना। यहाँ पर मेडिवियल का मतलब होता है मध्यकालीन से यहाँ पर जो वर्ल्ड है वो किसकी तरफ जा रहा है? मॉडर्न एरा की तरफ जा रहा है, यानी आधुनिक युग की तरफ। और इन्होंने लाइफ को तब जिया है क्योंकि जो भी टाइम होगा, अगर कोई फिलोसफर है, कोई विचारक है, तो उसको उस समय का जो भी टाइम, परिस्थितियां जो भी चल रही हैं वो क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं। जैसे हम साहित्य पढ़ते हैं, हम कहते हैं कि साहित्य जो होता है वो समाज का एक आईना होता है और उसके अंदर वही चीज़ें होती हैं जो कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से जो घटित हो रही होती हैं। तो इनका जो लाइफ है वो उस टाइम था जब रेनेसन, रेनेसेंस का मतलब होता है रेनेसा बोल देते हैं जिसको पुनर्जागरण वाला जो एरिया है, मतलब जो युग है वो चल रहा था। Period of new science, Newton ने लॉज दिए बहुत सारे। A revolt against traditional constant, traditional का मतलब होता है परंपरागत, यानी ऐसी चीजें जो परंपराओं में बंधी हुई थी, जो चीजें पहले से चली आ रही थी, तो वहां पर कांस्टेंट यानी वो पाबंदियां लगनी शुरू हो गई। And subjected to the church.
मतलब कुछ नया नया इन्वेंशन होने लग गया। पुनर्जागरण का मतलब ये होता है कुछ नया कुछ नया आविष्कार होने लग गए, जो राइटर्स थे वो नया नया लिखने लग गए, समाज में एक बहुत ज़्यादा एक क्रिएटिविटी सी आ गई, यानी सृजनात्मकता आ गई। द एमरजेंस ऑफ, एमरजेंस का मतलब होता है उभर कर आना। ये जो मॉडर्न पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस थे यानी आधुनिक राजनीतिक संस्थान थे, और इसमें अगर हम स्टेट्स की, कंट्रीज़ की बात करते हैं, इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन, यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस होने लग गए, बड़े ही सकारात्मक और पॉजिटिव। इंट्रोडक्शन की बात करते हैं तो अभी मैंने बिल्कुल जब चैप्टर स्टार्ट किया था Niccolo Machiavelli के बारे में, तो मैंने ये बताया था ये इटली के फ्लोरेंस शहर से आते हैं और ये वही शहर है जहाँ से पुनर्जागरण शुरू हुआ। पुनर्जागरण का मतलब होता है रेनेसां शुरू हुआ। और इनकी बहुत ही फेमस बुक है द प्रिंस, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आती है कि प्रिंस, जिसमें इन्होंने एक राजा के बारे में, राजा की कल्पना की हुई है कि कैसा एक राजा होना चाहिए। In the presence, sorry, in the Prince, Machiavelli talks about the importance of the acquisition, the maintenance and the exercise of power by the king. तो ये जो बुक लिखी हुई है प्रिंस मैकियावली के द्वारा, इसमें इन्होंने महत्व बताया है एक्विजिशन का। इसका मतलब होता है अधिग्रहण कर लेना, किसी चीज़ को हथिया लेना, ये कह सकती है। तो इन्होंने मेंटेनेंस एंड मेंटेनेंस करना, किसी चीज़ को मेंटेन करना, बनाए रखना, और पावर जो होती है ना किसी भी राजा की जो शक्ति होती है उसके बारे में बताया हुआ है। He makes it clear that the most important thing, यानी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है वो है एक्विजिशन ऑफ पावर, यानी शक्ति का अधिग्रहण कर लेना। राजा जो है उसको शक्तिशाली होना चाहिए। And that how power is acquired is not really an important issue. जो पावर है वो कैसे एक्वायर की गई है ये महत्व नहीं करता। आ, मतलब यहाँ पर ये बताया गया है। इनकी जो बुक है प्रिंस, इन्होंने बहुत सारे जो मुद्दे हैं, बहुत सारे जो इश्यूज हैं, लाइक जस्टिस से रिगार्डिंग, जस्टिस का मतलब हो जाता है न्याय से संबंधित, मोरालिटी का मतलब हो जाता है नैतिकता, राइट का मतलब हो जाता है मतलब राइट एंड रॉन्ग, मतलब क्या चीज़ सही है गलत है, are as unimportant as they are unnecessary in the acquisition. यानी कोई भी चीज़ हथियाने के अंदर वो सब चीज़ें अननेसेसरी हैं कि मतलब चीज़ों, राजा की पावर के ऊपर, सत्ता हथियाने के ऊपर इन्होंने ज़्यादा फोकस किया हुआ है। और इन्होंने ये नहीं कहा कि न्याय होना चाहिए, मोरालिटी होनी चाहिए, ये इतने अनइम्पोर्टेंट है, मतलब ये महत्वहीन है। और इन्होंने मेन पावर कहा है कि राजा की शक्ति के ऊपर ही बल दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए Niccolo Machiavelli, जिनके लाइफ स्पैन की अगर हम बात करते हैं चौदह सौ उनहत्तर से लेकर 1527 एडी। अब यहाँ पर ईस्वी चलेंगे। पहले जो हमने प्लेटो पढ़े थे, सुकरात पढ़े थे, वो ईसा पूर्व चल रहे थे, ईसा मसीह के जन्म से पहले की घटनाएँ चल रही थी। अब जो ईयर होंगे वो सही सीक्वेंस में चलेंगे, तो इसीलिए Niccolo Machiavelli को अपने काल का शिशु भी बोला जाता है, यानी Machiavelli is also called child of his own times. तो सबसे पहले देखिए, राजनीतिक सत्ता प्राप्त करने के लिए धोखाधड़ी, मक्कारी, कुटिलता के सभी साधनों के प्रयोग को मान्यता दी है। मान्यता देने वाले मैकियावली के आगमन के साथ ही, आगमन मतलब उनके आने के साथ ही पश्चिमी जगत यानी जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उसमें आधुनिक युग का भी आरंभ हो गया, यानी मॉडर्न एरा का। कोई भी विचारक, कोई भी थिंकर, चाहे जितना भी विद्वान हो, कल्पनाओं में रहता हो, चिंतन करता हो, तो मतलब मौलिकता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सामाजिक तौर पे, आर्थिक तौर पे, राजनीतिक परिवेश में जो भी घटनाएँ होती हैं, जो भी चीज़ें घटित हो रही होती है आपके आसपास, वो बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। तो प्लेटो ने तो राजनीति में एक तरह से इन्होंने ये बताया था कि एक आदर्श राजा कैसे होना चाहिए, यानी मोरल वैल्यूज़ के ऊपर ज़्यादा जोर दिया है। तो प्लेटो का जो चिंतन है वो एथेंस में लोकतंत्र के स्थान पर एक क्रांति, एक रेवोल्यूशन लाना, तो वहाँ पर जो निरंकुश शासक थे उनको जो वहाँ पर होने वाले जो भी अत्याचार थे उनके खिलाफ आवाज़ उठाई गई थी। और उनके जो गुरु थे सुकरात, उन्होंने तो विष पान भी किया था इन घटनाओं को बहुत ज़्यादा, क्योंकि उन्होंने उस समय की जो घटनाएँ थी प्रभावित किया था। तो कार्ल मार्क्स, देखो कार्ल मार्क्स का जब जन्म हुआ था उस समय बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चल रहा था, बहुत ज़्यादा औद्योगिक क्रांति चल रही थी। और उन्होंने ये देखा था कि दो ही वर्ग है, एक तो पूंजीपति वर्ग है, एक तो पूंजीपति वाले हैं और एक वर्ग है जो सर्वहारा जिसको बोलते हैं। सर्वहारा का मतलब हो जाएगा जो वर्कर्स हैं, इनको इंग्लिश में बोलेंगे बोर्जियोसी। बोर्जियोसी का मतलब हो जाता है जो बर्गर, मतलब ट्रिक से याद बता रही हूँ इंग्लिश मीडियम वाले, बर्जियोसी यानी जो बर्गर खाते हैं और सर्वहारा यानी जो प्रोलेटरिएट है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रोलेटरिएट। प्रोलेटरिएट का मतलब हो जाता है सर्वहारा, यानी हम कह सकते हैं वर्कर क्लास है जो, क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा शोषण हो रहा था, वो डेली वेजर थे और जो पूंजीवाद थे वो हर दिन और ज़्यादा अपना मतलब पूंजी जो होता है, अपनी जो कैपिटल होता है उसको बढ़ाते जा रहे थे। तो ये सब चीज़ें इन्होंने आवाज़ उठाई थी कार्ल मार्क्स ने, क्योंकि इंग्लैंड के जो औद्योगिक वातावरण था उससे बहुत ज़्यादा वो प्रभावित हुए थे और वहाँ पे जो श्रमिक थे, जो वर्कर थे, उनकी जो दुर्दशा थी उसको देख के भी वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। तो इसीलिए इन्होंने कहा था कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ और कम्युनिज्म जिसको हम कह सकते हैं साम्यवाद, जहाँ पर सरकारें ये डिसाइड करेंगी कि क्या करना है या नहीं करना, मतलब कंट्रोल। जैसे साम्यवाद का सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं आज के टाइम में चीन है, जहाँ पे एक ही सरकार है, एक ही पार्टी है। और यहाँ पर देखिए मैकियावली भी इसका अपवाद नहीं है। इसका मतलब इस पैराग्राफ में यही बताया हुआ है कि जो भी घटनाएँ होती हैं किसी भी विचारक के समय में आसपास की, वो उस पर्सन को, विचारों को प्रभावित करती है। जैसे आज के टाइम में आप देख सकते हैं कोरोना है तो वो बहुत ज़्यादा हमें भी इफेक्ट कर रहा है, यानी और इस तरह से बहुत सारी जो चीज़ें होती है वो भी इफेक्ट होती हैं। तो यही बताया हुआ है कि इसीलिए डनिंग ने उन्हें अपने युग का एक शिशु कहा है। और प्रसिद्ध राजनीति लास्की की भी ये धारणा है, यदि हम मैकियावली के राजनीतिक चिंतन को अनुपालन करना चाहते हैं तो हमें इटली सहित जो भी यूरोप में जो सामाजिक यानी सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, धार्मिक का मतलब हो जाएगा रिलीजियस, जो भी चीज़ें चल रही थी उनका विश्लेषण भी करना पड़ेगा। तो इससे ये स्पष्ट होता है कि मैकियावली ने अपने टाइम में शिशु के रूप में व्याख्या करना चाहा और हमें तत्कालीन इटली जैसे यूरोप के उन बौद्धिक, बौद्धिक मतलब जो बुद्धि से इंटेलेक्चुअल जो चीज़ें होती है और राजनीतिक परिस्थितियों पे भी विचार करना पड़ेगा। इसके साथ साथ देखिए ये फ्लोरेंस, इटली के फ्लोरेंस शहर में एक तरह से शासन व्यवस्था से ये जुड़े थे और फ्रांस में फ्लोरेंस का इन्हें राजदूत जैसे होता है ना, कॉन्वॉय जो होता है, मतलब एक राजदूत भी बनाया गया था, एम्बेसी जैसे होती है। तो इसीलिए इन्हें इटली के साथ साथ यूरोप की परिस्थितियाँ जो थी उसकी भी अच्छी जानकारी प्राप्त थी। तो सबसे पहले आता है यहाँ पे रेनेसेंस यानी रेनेसा जिसको बोलते हैं पुनर्जागरण। पुनर्जागरण आंदोलन का आरंभ चौदहवीं शताब्दी में हुआ था और पंद्रहवीं शताब्दी में ये आंदोलन अपनी चरम सीमा पर पहुँच गया। और ये आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? यूरोप में इटली से, इटली में भी उसकी ही मातृभूमि फ्लोरेंस शहर से ये शुरू हुआ था। और मैकियावली के समय ये आंदोलन बहुत ही तीव्र गति से फैल गया। इतना ही नहीं, उसके जो उस समय के और भी विद्वान थे वो भी इस आंदोलन से अछूते नहीं रहे। तो इस आंदोलन के कारण मध्य युग की व्यवस्था जो होती है, क्रांतिकारी परिवर्तन हुए और कला के अंदर, आर्ट के अंदर, दर्शन, फिलॉसफी, साहित्य, विज्ञान, नए नए जो थे ना विश्वास, मतलब ये नए जो चीज़ें थी ये सब भी उनमें मूल्यों को भी अपनाया जाने लगा। मध्य युग में जो भौतिक संसारिक सुखों की अपेक्षा लोग आध्यात्मिक यानी रिलीजियस और पारलौकिक सुखों को अधिक श्रेष्ठ समझा जाता था। यानी पहले के लोग ज़्यादा धार्मिक थे, फिर धीरे धीरे जैसे मॉडर्नाइजेशन होने लग गया, आधुनिकता आने लग गई, तो लोग जो थे दूसरी चीज़ों की तरफ भी दौड़ने लग गए, यानी सुखों की तरफ, सांसारिक सुखों की तरफ उन्होंने ज़्यादा महत्व उन्होंने देना शुरू कर दिया।
तो यही चीज़ें यहाँ पे बताई हुई है यहाँ पर। तो पुनर्जागरण नवीन चेतना की ये यात्रा थी। नवीन चेतना यानी फिर से एक नई एनर्जी जो आ गई थी जिसने अंतिम रूप रूप में मध्यकालीन व्यवस्था को हिला दिया। सत्रहवीं शताब्दी के नए युग की आधार की शिला भी रखी, यानी फाउंडेशन भी रखी, और ये एक ऐसा युग था जिसने हमेशा हमेशा के लिए मध्य युग का अंत कर दिया। तो यहाँ पर बताया हुआ है पुनर्जागरण के इस युग में धार्मिक अंधविश्वास के स्थान पे अब लोग साइंटिफिक तरीके जो होते हैं वो अपनाने लग गए, और धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है सेकुलर, यानी जहाँ पर सब धर्मों को अपनाया जाएगा, एक ही तरह, एक ही तरह का जो कट्टरपन होता है, यानी कट्टरपन या कट्टरता जो होती है जिसको हम बोलते हैं फंडामेंटलिज्म, यानी फंडामेंटलिज्म कट्टरवादता का मतलब होता है कि मेरा धर्म ही अच्छा है, मेरा संप्रदाय ही अच्छा है और बाकियों के संप्रदाय को हम अच्छा नहीं मानते। जैसे कि हिटलर वाला काम था, वो भी कट्टरवाद था, ज्यूज से वो बहुत ज़्यादा एलर्जी करता था। मतलब ये सब चीज़ें जो थी ये गलत थी, और कहीं ना कहीं अब जो था थोड़ा सा साइंटिफिक तरीका भी आने लग गया, धर्मनिरपेक्षता को भी लोग अपनाने लग गए, और मैकियावेली के विचारों पे पुनर्जागरण की इन प्रवृत्तियों का विशेष रूप से प्रभाव भी पड़ा। यानी उस समय जो चीज़ें हो रही थी उसने मैकियावेली के विचारों को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित किया, और इससे जो राजनीतिक चिंतन होता है, पुनर्जागरण की जो धर्मनिरपेक्ष प्रवृत्तियां होती हैं, पुनः मतलब धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है कि आप कोई एक पर्टिकुलर धर्म नहीं अपना रहे, आप सभी धर्मों का सम्मान कर रहे हो। जैसे कि अकबर था, वो सभी धर्मों का सम्मान करता था, इसीलिए उसने दीना इलाही एक धर्म भी अपनाया था, और उस दीना इलाही को अपनाने वाला एकमात्र और अंतिम व्यक्ति जो था वो बीरबल ही था। उसका आ, मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं कि कोर्टियर जो दरबारी भी था और नवरत्नों में भी जो शामिल था। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है राष्ट्रीयता की भावना, नेशनलिज्म यानी स्पिरिट, स्पिरिट आ जाना, नेशनलिज्म की अपने देश के प्रति लगाव होना। तो यही चीज़ है मैकियावेली के समय में मध्य युग की जो सार्वभौमिकता की जो धारणा थी, मैं बताती हूँ सार्वभौमिकता का मतलब होता है यूनिवर्सैलिटी जिसको हम बोलते हैं। पहले तो हम पूरा का पूरा वर्ल्ड अपना ही कंसीडर कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पे क्या होने लग गया कि अपनी आ, मतलब जो मातृभूमि होती है उससे ज़्यादा प्यार होने लग गया। ये चीज़ है। अब ना तो संत एक्विनायस की धारणा में पोप की सर्वोच्चता वाला सार्वभौमिक ईसाई राज्य की स्थापना संभव रह गई थी, और ना ही दांते ने जो बताया था कि विश्व साम्राज्य की स्थापना कोई आशा नहीं रह गई थी। अब चर्च की एकता भी समाप्त हो चुकी थी। चर्च मतलब वहाँ पे क्या होते थे, पादरी जो होते थे वो अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानते थे, और एक बार क्या होता है बहुत ज़्यादा अकाल पड़ जाता है और जो पादरी होते हैं वो उस अकाल को नहीं रोक पाते हैं, तो बहुत सारे जो उस समय के बहुत बड़े हम कह सकते हैं पोएट होते हैं, जो राइटर्स होते हैं, वो लिखते हैं कि ये सिर्फ एक ढोंग करते हैं और मेन जो सत्ता है वो तो भगवान के हाथ में है, कि हमें पादरियों को ऊंचा नहीं मानना या हम कहेंगे कि भगवान को सर्वोच्च स्थान देना है। तो ये चीज़ बताई गई। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए जो इटली था वो भी, यानी इटली की राजधानी मैंने आपको बताई थी, इटली की राजधानी थी रोम, और वहाँ से आता था रोमन एम्पायर बहुत ज़्यादा था, और रोमन एम्पायर जो था वो पांच हिस्सों में बटा हुआ था। और इसमें कौन कौन से थे? फ्लोरेंस था, वेनिस था, नेपल्स था और मिलान। यहाँ पे निरंकुश तंत्र था और रोम में कैथोलिक चर्च के कारण पोप का प्रभुत्व था, यानी पोप जो थे ना वही सबसे मेन माने जाते थे। और इटली के इन पांच राज्यों की स्थिति जो थी वो आंतरिक और बाह्य यानी इंटरनल और एक्सटर्नल बहुत ही शोचनीय थी, मतलब बहुत ही खराब थी। तो इटली के इन राज्यों पे फ्रांस का, जर्मनी का, स्पेन के आक्रमणों का भी खतरा जो था वो बना रहता था, क्योंकि इसके साथ ही बाउंड्री बन लगती है इनकी। इन राज्यों के आपसी संबंध जो थे, यानी जो हमने अभी डिस्कस किए, फ्लोरेंस के, वेनिस के, नेपल्स के और मिलान के, इनके संबंध भी अच्छे नहीं थे, प्रतिद्वंदता और शत्रु बने रहते थे। जैसे कि इंडिया में थे जो राजा थे वो आपस में मतलब एक तरह से क्या करते थे, एकजुटता नहीं थी, और इसी का ही कहीं ना कहीं फायदा जो था वो ब्रिटिश एम्पायर ने हमारे इंडिया में भी उठाया था। तो इसीलिए यहाँ पे कुल मिला के इटली की जो स्थिति थी ना वो एकदम डामाडोल थी, यानी कोई भी आके अटैक कर सकता था। तो अपने युग के अन्य विद्वानों की तरह ही मैकियावेली जो थे वो भी सच्चे देशभक्त थे, इसीलिए उन्होंने पांच राज्यों में विभाजन के बाद भी इटली की जो दुर्दशा हो गई उसके लिए वो सर्वथा असहनीय थे। तो मैकियावेली ने ये दृढ़ दृढ़ धारणा की, मतलब एक डिटर्मिनेशन लिया कि इटली की इस दुर्व्यवस्था का कारण चर्च था, क्योंकि चर्च ना तो स्वयं इतना सक्षम था कि वो इटली का एकीकरण कर सके इन पांचों राज्यों का, और ना ही वो सत्ता को संभाल सकता था। तो इसीलिए इटली की जनता प्रतिभाशाली थी, विवेक युक्त थी, सृजनात्मक का मतलब होता है क्रिएटिविटी होना, जिसमें कुछ नया करने की एबिलिटी होती है। और लेकिन राजनीतिक दृष्टि से भ्रष्ट लोग जो थे वो आए हुए थे और उनकी शासन सत्ता जो थी वो अत्याचारी और निर्दयी हो चुकी थी। तो इसीलिए स्वार्थ, बल का प्रयोग और दमन आदि की सद्भावना का और बंधुत्व का अंत कर देना चाहिए। इटली में कानून और न्याय जो है वो पहुंच जाना चाहिए। और इसीलिए प्राचीन गौरवमय संस्थानें और आदर्शों को ये सब चीज़ें खो चुकी थी। मैकियावेली ने इटली की इन बुराइयों को समाप्त करना चाहा और फ्रांस की तरह ही एक कुशल राजा के नेतृत्व में, मतलब फ्रांस में जितने भी राजा हुए वो अपने आप को लुइस मानते थे, मतलब लुइस वाला टाइटल यूज़ करते थे। तो इसीलिए यहाँ पे पांचों राज्यों का एकीकरण मतलब इन्होंने करना चाहा कि कोई एक ऐसा राज्य हो जो इटली के इन पांचों राज्यों को अपने राज्य में मिलाए और अपना ग्रंथ जो प्रिंस था उसके अंतिम अध्याय में उन्होंने इटली की दुर्दशा के ऊपर आँसू बहाए हैं और मेदिची घराने के, मतलब ये एक अलग आ, मतलब थे फिलोसफर थे गुइलाइनो ने ये भी आग्रह किया है कि वो इटली का एकीकरण करे और मूसा की भांति उसे विदेशी बर्बर बर्बरता मतलब जो अटैक होते थे उससे बचाए। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई हुई है, लेकिन उसकी जो अभिलाषा होती है वो 350 वर्ष के बाद पूरी होती है। मैकियावली की ये जो इच्छा होती है काबूर और गैरीबाल्डी करते हैं। कावूर और गैरीबाल्डी ये आपने पढ़े होंगे, टेंथ क्लास में आते हैं, जो कि इटली का एकीकरण करते हैं। और 350 वर्ष के बाद तो इनकी डेथ भी हो गई थी उससे पहले ही, बल्कि मैकियावली की। मैकियावली के समय पोप इटली के एकीकरण का विरोध करते थे। वो नहीं चाहते थे कि पांचों के पांचों राज्य जो हैं वो एक हो जाएं, और अपनी सत्ता को सुदृढ़ करने के लिए, क्योंकि लोग उन्हें पूछते थे और मतलब उनका एक वर्चस्व कायम था, विदेशी आक्रमणों को इटली पे आक्रमण करने के लिए बुलाते रहते थे पोप। जब चौदह सौ चौरानवे में फ्रांस के जो सम्राट चार्ल्स अष्टम ने इटली के ऊपर आक्रमण किया तो इटली फ्रांस, जर्मनी और स्पेन के पारस्परिक झगड़ों का भी केंद्र बन गया और इसीलिए इटली के ये छोटे छोटे राज्य जो थे ये कूटनीति और छल कपट के साधनों में ही अपनी रक्षा कर सकते थे। तो मैकियावली ने इस नीति को अपनाने का समर्थन किया और उनके ग्रंथ के प्रत्येक पृष्ठ पे इस नीति को अपनाने की सलाह जो है वो राजा को दी गई है, शासक को। उसके बाद है शक्तिशाली राजतंत्रों की स्थापना, यानी establishment of strong and powerful monarchies. Monarchies हो जाता है राजतंत्र। मैकियावली के समय यूरोप के इतिहास में क्रांतिकारी परिवर्तन हो रहे थे, इसीलिए इसे मध्य युग और आधुनिक युग के बीच का संक्रमण काल, ट्रांजिशन जोन भी हम कह सकते हैं। इस समय चर्च, जो कि इस युग में एक प्रभावशाली संगठन बन चुका था, शक्तिशाली राजतंत्रों के प्रभाव के कारण अब वो निर्बल हो चुका था। यानी राजा आने लग गए, यानी पहले प्रिस्ट के पास, पादरी के पास पावर होती थी और अब चर्च से पावर जो है वो मोनार्की सिस्टम, यानी एक राजा के हाथ में पावर आने लग गई, यानी राजतंत्र जो था वो कहीं ना कहीं आने लग गया। तो इसीलिए निरंकुश जो पोप की सत्ता होती है उसको नियंत्रित किया जाने लगा और पंद्रहवीं शताब्दी का परि परिषदीय आंदोलन, काउंसलर मूवमेंट जो था वो भी समाप्त हो गया था। यूरोप में मध्य युग की जो सामंतवादी प्रतिनिध्यात्मक संस्थाएं थी वो भी विलुप्त हो गई थी। सामंतवाद का मतलब क्या होता है, अगर आपने फ्रांस की क्रांति भी देखी होगी तो इस तरह से यहाँ पे तीन स्टेट होती थी। नॉर्मली पहले वाले जो होते थे सबसे ऊपर प्रीस्ट होते थे, पादरी होते थे, और दूसरे नंबर पे होते थे नोवेल्स यानी कुलीन वर्ग जो कि राजा की फैमिली से बिलोंग करते थे, अरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करते थे। और जो तीसरे होते थे ये आ, मतलब एक तरह से इसकी भी तीन कैटेगरीज थी, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। पार्ट वन के अंदर आते थे जो बड़े बड़े लॉयर्स थे बड़े बड़े बिजनेसमैन थे आईएएस वगैरह या बड़े बड़े जो मतलब हम कह सकते हैं ब्यूरोक्रेट्स। फिर उसके बाद आते थे जो इसके बाद नेक्स्ट नंबर था ऐसे मतलब पीसेंट, ऐसे किसान जिनकी खुद की ज़मीन होती थी, मतलब लैंडलॉर्ड्स कह सकते हैं, लैंडलॉर्ड्स। और तीसरी जो कैटेगरी होती थी वो होती थी सामंतवाद के अंदर जो लैंडलेस लेबर्स लेबरर्स होते थे। लैंडलेस मतलब ज़मीन रहित जो होते थे ना, जो दास वगैरह दूसरों के घरों में काम करना, और मेनली जो टैक्स होता था ये ये सी कैटेगरी के तीनों पर्सन जो थे वो भरते थे। और जो प्रीस्ट होते थे, पादरी होते थे और जो कुलीन वर्ग से होते थे ये टैक्स नहीं भरते थे, इनको एग्जाम्पशन मिला हुआ था, इनको छूट मिली हुई थी टैक्स से। तो ये चीज़ बताई हुई है। और इसके साथ साथ शक्तिशाली राजतंत्र अब कायम होने लग गए थे इंग्लैंड में हेनरी सप्तम और फ्रांस में लुई एकादश, यानी लुइस जो हम कह सकते हैं एकादश मतलब इलेवन, चार्ल्स अष्टम और लुई द्वादश, और स्पेन में फार्डिनेंस। सामंतों और उनकी प्रतिनिधि सभाओं का भी दमन होने लग गया था और शक्तिशाली और निरंकुश राजतंत्र कायम हो गए थे। इसके बाद एक सच्चे अर्थ में राष्ट्र राज्यों का युग तो नहीं था उस समय, लेकिन फिर भी धीरे धीरे राष्ट्रीय प्रकृति जो होती है वो कायम हो रही थी और मैकियावली को बहुत प्रभावित किया इन सब चीज़ों में। और फिर इटली के एकीकरण और वहाँ के शक्तिशाली राष्ट्र राज्यों की स्थापना भी धीरे धीरे सोची जाने लगी। उसके बाद है आर्थिक परिस्थितियाँ। मैकियावली के समय में यूरोप की जो आर्थिक परिस्थितियाँ थी वो भी तेजी से बदल रही थी। व्यावसायिक श्रेणियों का भी लोप हो रहा था, यानी जो ट्रेडर्स होते थे, व्यापारी, व्यापार में हुई वृद्धि के कारण जो श्रेणियां बनाई गई थी वो अब असमर्थ हो गई थी, मतलब अपने लाइफ को या अपने संचालन को चलाने के लिए। धनी लोगों का एक वर्ग व्यापार के क्षेत्र में प्रबल हो गया था और इस वर्ग को राजतंत्रों से बहुत ज़्यादा समर्थन मिल रहा था। व्यापारिक वर्ग जो थे वो शक्तिशाली सरकारों के गठन के पक्षधर थे और इससे यूरोप के कई देशों में अमेरिका और एशिया के देशों के जाने वाले जो रास्ते थे, आपको ध्यान होगा चौदह सौ अठानवे में भारत को भी खोजा गया था समुद्र के रास्ते से वास्को डिगामा के द्वारा, यानी पुर्तगाल के थे वो। तो यही चीज़ बताई हुई है, नए नए रास्ते जो थे वो खोजे जाने लग गए थे और रास्ते खोजे जाएंगे तो वो व्यापार को भी बढ़ाएंगे। व्यापारी वर्ग इन देशों के साथ व्यापार करने के लिए अपने अपने देश की सरकारों से सहायता की मांग करने लग गए थे। इसके परिणाम स्वरूप यूरोप के राष्ट्रों में कुलीन वर्ग का प्रभाव कम पड़ गया। कुलीन यानी ये वाले जो थे नॉवेल्स जो थे, जो बड़े बड़े अरिस्टोक्रेटिक फैमिली से आते थे, स्वयं शासकगण अपने अपने देशों की आर्थिक प्रगति के लिए विदेशी व्यापार के जो संबंध थे वो बढ़ाने लग गए और इसमें नए नए जो धनिक व्यापारी थे उनका भी सहयोग उन्हें मिलना शुरू हो गया। तो ऐसी स्थिति में मैकियावली भी चाहते थे कि इटली जो है वो एक नए राष्ट्र के रूप में उभरे और आर्थिक प्रगति के मार्ग पर आगे बढ़े। तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि मध्य युग की सभी परिस्थितियां मैकियावली के चिंतन पर बहुत प्रभाव डालती है। इसीलिए तो उन्होंने कहा कि राजा जो है मतलब चाहे छल कपट या कुछ भी करे, तो मेन ये कहा गया कि जो उस समय की परिस्थितियां थी उनको पढ़ना, उनको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। और यही चीज़ें इन्होंने बताई, इस उद्देश्य को कैसे प्राप्त किया जा सकता है, इसकी पर्याप्त विवेचना यानी फुल डिस्क्रिप्शन इन्होंने अपने ग्रंथ प्रिंस के अंदर किया और इन परिस्थितियों ने उनके चिंतन पर बहुत ही गहरा प्रभाव डाला और इसी के आधार पे उन्हें अपने युग का शिशु कहकर पुकारा जाता है। तो thank you so much, hope so आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और आज है तेईस जनवरी, आज है बहुत ही महान नेता जिनको हम बोलते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस, इनकी जयंती है और आप सबको दिल की गहराइयों से सुभाष चंद्र जी की जयंती, सुभाष चंद्र बोस जी जिन्होंने ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कोटेशन जिनके द्वारा दिया गया कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो thank you so much, जय हिंद, जय भारत।